दोस्तों, आप देख रहे हैं मौर्य जी चैनल। मौर्य जी के चैनल पर आज ये बताने की कोशिश की जा रही है, मैं किसी धर्म संप्रदाय को आहत पहुंचाने का इरादा नहीं है। मेरा सिर्फ मकसद है तर्क के आधार पर कुछ बातें रखने की। आज तर्क के आधार पर हम ये सबूत के तौर पर ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि रामायण मिथ्या होने के हमारे पास सबूत हैं। इस सबूत को बताने की कोशिश कर रहे हैं, इस आधार पर ये रामायण मिथ्या है। और अगर आप लोग को बुरा भला लगता है तो इसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। और नंबर एक सबूत है, सीता का जन्म खेत में दबे घड़े से होना। क्या घड़े के अंदर जमीन के नीचे दबकर कोई बच्चा जीवित रह सका है? ये तार्किक आधार पर सोचने की बात है दोस्तों। नंबर दो, मंदोदरी का जन्म मेढकी की कोख से होना। क्या कोई मेढकी किसी इंसान के बच्चे को जन्म दे सकती है? वैसे भी जानकार कह, जानकार कहते हैं कि मेढकी बच्चे नहीं अंडे देती है। इस बात पर सोचने की जरूरत है दोस्तों। इस सोचने के बाद स्पष्ट हो जाता है कि रामायण मिथ्या है। नंबर तीन, कुंभकर्ण का छः महीने सोना, छः महीने जागना। क्या कोई व्यक्ति लगातार छः महीने बिना सोए रह सकता है? क्या कोई व्यक्ति लगातार छः महीने बिना खाए पिए जीवित रह सकता है? कोई जब कुंभकर्ण छः महीने जागता था तो वो सोता नहीं था, और जब सोता था तो खाता नहीं था। दोस्तों, तार्किक बातें हैं और तर्क के आधार पर सोचने की जरूरत है। रावण के दस सिर और बीस भुजाएं दर्शाना जो दिखाते हैं एक व्यक्ति की गर्दन पर दस सिर कैसे स्थापित हो सकते हैं, ये सोचने वाली बात है। और दो कंधों पर बीस भुजा कैसे रखी जा सकती हैं। फिर आते हैं पांचवें नंबर पर, रावण की नाभ में अमृत कुंड दिखाना और उससे रावण की मृत्यु नहीं होना। किसी व्यक्ति के पेट में बिना ऑपरेशन किए कोई पदार्थ कैसे रखा जा सकता है और वो उसके कटे सिर को कैसे जोड़ सकता था? दोस्तों, फिर आते हैं छठे पर नंबर पर, हनुमान का सूरज को निगलना। हनुमान जी सूरज को निगल जाते हैं। तर्क के आधार पर इस बात को सोचने की जरूरत है। आज इक्कीसवीं सदी में सूरज का आग, सूरज आग का गोला है जिसका तापमान हजारों डिग्री सेंटीग्रेड अधिक और पृथ्वी के आकार से लगभग लगभग डेढ़ सौ गुना बड़ा है। कोई इतने बड़े आग के गोले को कैसे खा सकता है? इस बात को सोचने की जरूरत है तर्क के आधार पर। हनुमान के पसीने से मछली के गर्भवती होने के मकरध्वज का उत्पन्न होना, ना तो किसी के पसीने से गर्भ ठहरता है और ना ही मछली बच्चे पैदा करती है, बल्कि मछली अंडे देती है। दोस्तों, यह कपोल कल्पित कथाएं जो लिखी गई हैं ये कहाँ तक सही हैं, तर्क के आधार पर सोचने की जरूरत है। राम के पैर लगने से शिला का महिला में बदल जाना किसी भी इंसान का ना तो पत्थर में बदलना संभव है और ना ही किसी पत्थर का इंसान में बदलना। दोस्तों, यह ऐसी कपोल कल्पित कथाएं जो लिखी गई हैं जिस पुस्तक में, जब वो कपोल कल्पित कथाएं तर्क के आधार पर सही नहीं बैठती हैं तो जिस पुस्तक में लिखी गई हैं वो मिथ्या होने के ये पर्याप्त सबूत हैं कि नहीं, कमेंट के माध्यम से दोस्तों बताएं। आपका कमेंट का इंतजार रहेगा। किसी के आस्था को चोट पहुंची हो उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। धन्यवाद।